कि दोस्तों नमस्कार श्वागत आपका हमारी यूट्यूब चैनल वेवी क्लास बाइसी अम्यासर में दोस्तों हमारे डाटा लॉगर स्रीज में आज अंतिक वीडियो होने वाला है इसके पहले हमने बहुत सारे वीडियो आपको डाटा लॉगर के बना के दिया एप्ट्रॉ यह हम डाटा लॉगर के बारे में क्या-क्या इंफॉर्मेशन ले सकते हैं यह पूरी के पूरी जादकारी तो चलिए बिना देर की हम लोग शुरू करते हैं एप्टोनिक्स डाटा लॉगर के इंडिकेशन के बारे में आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैन हैं सीटी एस हैं एलेडी ओन हैं सीडी है आर्डी है टीडी है यह सारे इंडिकेशन दिया इसीटी है सीडी आर्डी टीडी उसके निचे और भी है अगले पार्ट में लोग देखते हैं तो यह जो इंडिकेशन से यह क्या बताता है अगर सीटी एस आपका एलेडी ओन है अ that is the memory modem ready to receive the data अगर cd on है data carrier detected that means कि modem का जो communication है this is the LED on modem detect valid remote modem जैनि दोनों modem के बीच में communication हो रहा है जो एंसरे और originating का है that is the communicate कर रहा है अगर RD receive data यह on है receive data from remote modem तो यह modem जिस modem के साथ connected है वहां से data receive हो रहा है TD अगर on है then transmit data from local modem तो आपका यह modem है यह यहां से data transmit अगले modem को कर रहा है इस indication से आप यह बता सकते हैं अगर ओएक्स जल रहा है उसके बाद आप देख रहे हैं इस इस दे data CD RD TD के बाद यह है वेच वेच अगर जल रहा है तो वेच अफ एलेडी और modem pick up the line it indicates that the modem is working अगर वेच जल रहा है तो modem working में है और अगर वेच आफ है बंद हो गया है तो modem hangs up modem hang कर गया है this is the system and data logger की modem हमारा वेच जल गया modem hang कर गया वेच बंद अगर हो गया है तो ए इसके बाद इंडिकेशन से this is the a auto answer mode अगर यह जल रहा है यह बताता है कि आपका modem auto answer कर रहा है auto answer mode में है अगर RTS इस उसके बाद indication है RTS request to send LED अगर on है that means request from data logger for data transmission यह data logger को request कर रहा है का आप मुझे data transmit कर यह data transmit करने का permission देखिए DTR सबसे नीचे वाला indication है this is the DTR अगर यह DTR जल रहा है then that means data logger is ready to send the data और यह सेम जितने indications आपके ऊपर में है same all indications at नीचे ऊपर वाले answer modem के हो गया यह originating modem का हो गया यह dual modem है यह आप जैसे के मुने पहले ही बता आपको तो जितने सारे function उपर में जो ही indications के हैं same function नीचे आपके सारे आ जाएंगे तो आप इस system को देखके बता सकते हैं कि आपका जो modem है वो कैसा function data logger क्या function कर रहा है और चोटी मोटी failures को rectify आप खुद आसानी से कर सकते हैं कि सारे equipment जितने भी equipment आप electronics electrical कुछ भी यूज करते हैं सबका एक manual होता है और उस manual के हिसाब से हम यह बताने का प्रियास करते हैं कि क्या उस equipment में करना है क्या नहीं करना है क्या आम जनमानस को भी करना है क्या छोटी मोटी बेखतियों को छोटी मोटी जानकरे रखने वाले को करना और क्या manufacturer को करना है इसके लिए सबसे important things होता है this is the do's and dots आये सबसे पहले हम जानते हैं क्या आपको हमको जिनको इसके बीसे में बहुत जानकारी नहीं है उनको करना है सबसे पहला install the CMU in the dust free and cool environment कोई भी electronics equipment को चलने के लिए dust free or temperature बहुत important रहता है please assure that the system is running with the NMDL this is the basic software round the clock बंद नहीं करना है NMDL software को data का flow को रोकना नहीं है assure from time to time that the system has enough free space होता है क्या एक आप उस C drive में कुछ काम कर रहे है कुछ और भी यूज कर रहे है तो C drive में space भर जाता है और C drive आएबर खाली नहीं रहेगा then NMDL software proper work नहीं करेगा तो C drive को proper efficient रूप से खाली रखना है regularly at least once in three months take a copy of the three month database in a CD आपके C drive में जितने data है उस data को हर एक तीन मेने में एक CD में लेखके आप उसको balance रख सकते है for future के लिए और C drive को खाली कर दे please assure that the CMU is connected to online backup supply EUPS अचानक से बंद नहीं होना है के light cutter PC off हो गया effect पड़ सकता है network पे और data logger पे भी software पे भी basic software पे भी please connect the UPS input supply to AT supply generator supply from the same point where the railway equipments are connected यह कहने का मतलब इस लिए है कि जहां पर AT supply railway का equipment supply लोग जोड़े रहते हैं उस पर अधिकतर ध्यान रहता है और failure होने के chances बहुत कम रहते हैं regularly assured that CMU and the LAN network to which it connected are free from virus antivirus बिल्कु यूज करना है ने तो क्या करेगा data craft कर देगा please assure that the database file that is the gdb file access should be handled with proper care please confirm that only authorized persons are allowed to appraise the CMU होगा क्या यह जो gdb file database file है इसमें आपने जो अपने station के हिसाब से data दिया वह बेश है अगर कोई और इसको यूज करेगा तो data में छिर्चाड हो सकती है डिलीट हो सकती है या गलत हो सकता है तो then report is also wrong data logger का फूरा basic funda ही समाप्त हो जाएगा so कोई भी gdb file के साथ अगर access करेंगे तो बहुत ही proper care के शाहत उसको access करना पड़ेगा नौ अब देखते हैं यह तो था क्या करना है क्या नहीं करना है यह भी बहुत important है कभी भी floppy CD CMU में without confirming that they are virus free नहीं यूज करना है कोई भी CMU में आप CD pendrive floppy नहीं यूज करना है क्योंकि virus आप डाल सकते हैं do not use the CMU for the other software like signal failure entry signal incidence software AutoCAD और किसी चीज के लिए आप उस CMU को यूज मत करिए उसमें सिर्फ और स्रिप NMDL को ही यूज करिए do not install games screen saver wallpaper CTC it may occupy maximum brain क्या होगा का आप कुछ कुछ दिखावा के चेक्टर में लगाएंगे सी ड्राइब फूल हो जाएगा सी ड्राइब फूल होने से NMDL software proper work नहीं करेगा do not sundown the system without proper close of NMDL and others जब तक आप NMDL को आप प्रोपर नहीं बंद कर देते हैं तब तक sundown मत करिए क्योंकि software हैंगो सकता है धन्यवाद data logger कड़ी में हम आज पूरी data logger आपको बताए अगर अच्छा लगा कमेंट्स जरूर देंगे like करेंगे share करेंगे और पूरी वीडियो पूरा single videos को के पास तक पहुंचे धन्यवाद तरी मिलते हैं अगले और किसी वीडियोज में जैहिन चेफार